नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है Mega Fact. देखिए, अगर आप बनारस की घाटों पे हैं और आपने बनारसी नहीं बोली तो क्या बोली। आप लोगों के जितना प्यार और सम्मान और जितना भी प्रेम मिल रहा बा, बहुत ही अच्छा लगा था। बहुत बहुत धन्यवाद एकरे खातिर। आज हम लोग शुरुआत करेंगे एक ऐसे शख्स की कहानी जिसका भारत में बहुत ही गंदा रिकॉर्ड रहा है और आप नाम तो जान ही गए होंगे, जिसका नाम है शेख dawood ibrahim. चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, dawood ibrahim का जन्म सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पचपन महाराष्ट्र के रत्नागिरी में हुआ था। इसका रियल नाम शेख dawood ibrahim है। हालांकि इसके पिताजी महाराष्ट्र Police में हेड कांस्टेबल थे। सुनने में यह भी आता है कि इसके पिताजी बहुत स्ट्रिक्ट थे, समय से पढ़ना, समय से सारी चीज़ें करना, एक स्ट्रिक्ट रूल फॉलो करते थे। दोस्तों, फादर के इतने स्ट्रिक्ट होने के बावजूद भी dawood ibrahim जुर्म की दुनिया में आगे बढ़ते गए बढ़ते गए, वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। दोस्तों, कहावत है कि लोग क्या करते हैं वो मायने नहीं रखता, आप क्या करते हैं वो खास होता है। दोस्तों, जब आप किसी की गलत संगति में पड़ जाते हैं, जब एक बार आप किसी के गलत टच में आ जाते हैं, तो फिर आपको पीछे मुड़ने का वो मुकाम, वो रास्ता नहीं मिल पाता। और यही हुआ dawood ibrahim के साथ। dawood ibrahim एक बार गलत लोगों की संगत में पड़ गए, उसके बाद वो रुके ही नहीं। गुंडों का एक गुट होता था, जैसे आप समझ लीजिए कि रामपुरी चाकू थी, तो रामपुरिया चाकू में अगर रामपुर के लोगों ने बनाया है तो वो रामपुरिया चाकू हो गया, अगर कानपुर के लोगों ने बनाया तो वो कानपुरिया चाकू हो गया। तो इसी तरह गैंग चलता था। आपने सत्या मूवी देखी होगी। सत्या मूवी में अगर आपको Mumbai का लोकल जो गुट है, जो गुंडों का एक गुट बना था, अगर वो देखना है, जो सरेआम गोलियां चल रही हैं, सरेआम बंदूकें चल रही हैं, तो वो सत्या मूवी में आपको एक रॉ Action और एक रॉ सीन देखने को मिल जाएगा। सेम यही होता था आपका Mumbai में। तो जो dawood ibrahim है, dawood ibrahim ने क्या किया कि धीरे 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 एक चोरी करना, छिनैती करना, ये इनका इसमें वर्चस्व बढ़ने लगा। लेकिन ये इतना बड़ा कब हो गया, एक पाँच फीट पाँच इंच का इंसान, छोटा सा इंसान, लोगों ने सोचा भी नहीं था कि ये पूरे अंडरवर्ल्ड पे राज करेगा। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद dawood ibrahim ने तिरानवे तिरानवे बम ब्लास्ट हुआ। माना जाता है कि जो dawood ibrahim के जो पहले जिन्होंने उनको गुरु बताया गया उनको पहलवान खालिद पहलवान। खालिद पहलवान ने उन्हें चाकू चलाना, बहुत सारी चीज़ें सिखाई खालिद पहलवान ने। तो खालिद पहलवान को गुरु बताया गया है dawoodibrahim का। दोस्तों कहते हैं कि dawoodibrahim के पहले गुरु खालिद पहलवान। खालिद पहलवान बहुत ही नामी जामी एक ग्रेजुएट, बहुत पढ़ा लिखा था, जिसने कॉमर्स से इसने ग्रेजुएशन करा था। खालिद ने ही dawoodibrahim को सारी चीज़ें सिखाई, कैसे चाकू चलाते हैं, जितने भी बैड हैबिट्स थे सारी चीज़ें माना जाता है कि खालिद ने सिखाया। खालिद, जो आप लोगों ने द्रोणाचार्य और अर्जुन की भी कहानी सुनी होगी, एक गुरु के बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, लेकिन कोई एक स्टूडेंट होता है जो बहुत ही खास हो, खास होता है। तो dawoodibrahim भी इसी कैरेक्टर में, इसी डिपार्टमेंट में आता था। खालिद पहलवान ने तो बहुत सारी चीज़ें सिखाई dawoodibrahim को, लेकिन उन्हें भी नहीं पता था कि ये लड़का इतना आगे तक जाएगा, वो भी पीछे हट गया। dawoodibrahim भारत का मोस्ट वांटेड आतंकवादी बन गया। क्यों? हालांकि वो तो था बहुत ही छोटा मोटा अपने एरिए में आ, आ, बहुत ज़्यादा फेमस था, लेकिन उसने जुर्म की दुनिया में बहुत ज़्यादा नाम तब कमाया जब उसने तिरानवे में, तिरानवे में बम ब्लास्ट किया। उसके बाद हालांकि dawoodibrahim की ये भी ऑन रिकॉर्ड है कि dawoodibrahim ने बोला है कि मैंने मेरा तिरानवे में कोई भी हाथ नहीं है, मेरा इस चीज़ में कोई भी हाथ नहीं है, लेकिन जो भी सबूत मिले हैं, जो भी वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट्स मिले हैं, उसमें dawoodibrahim का नाम है। dawoodibrahim दोस्तों भारत आना चाहता है, लेकिन अब वो भारत नहीं आ सकता क्योंकि उसके पास उसके साथ एक आतंकवादी का टैग लग चुका है। उसने महाराष्ट्र में जन्म लिया, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन अब वो जुर्म की दुनिया में इतना आगे बढ़ चुका है कि अब बहुत लेट हो गया है, अब वो चाह कर भी वापस नहीं आ सकता। आपने खलनायक मूवी तो देखी होगी, संजय दत्त जुर्म की दुनिया में आगे नहीं जाना चाहते, लेकिन कुछ कारणवश अगर वो आगे चले गए तो फिर वापस आना बहुत ही मुश्किल हो गया। ये जुर्म की दुनिया में जाना चाह रहे थे, आगे बढ़ना चाह रहे थे। आपने मेगा फैक्ट पे बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, Shiv Prakash Shukla की, मुख्तार अंसारी की, brijeshsingh की। इनका एक अपना तरीका था। इन लोगों को किसी ने you know initiate कर दिया, गुस्सा आ गया, लेकिन इनका कुछ ऐसा कारण नहीं था। ये तो सिर्फ ऐसा था कि मुझे राज करना है, मुझे ऐसा करना है, मुझे मर्डर करना है, मुझे ब्लास्ट करने हैं। तो दोस्तों ये काफ़ी गलत था। दोस्तों अगर एक बार आप जुर्म की दुनिया में आगे बढ़ गए तो वापस आना नामुमकिन सा हो जाता है। मेगा फैक्ट किसी भी तरह का क्राइम, किसी भी तरह की गलत चीज़ों को सपोर्ट नहीं करता है। हम चाहते हैं कि आप हमारे वीडियो से सीखें और आगे बढ़ें। इतना प्यार और सम्मान सत्कार देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.